प्रक्रन नौवा वचन पालन एक दिन खलीफा उमर कुछ प्रतिष्टित व्यक्तियों के साथ बैठ लोगों के जगडे तैक कर रहे थे इसी समय दो व्यक्ति एक सुन्दर युवक को पकड़ कर वहां लाए और बोले हजूर इस दुष्ट ने हमारे पिता को मार डालाए हमारा न्याय कीजिए उमर ने उस व्यक्ति से पूछा अब तुझे इस बारे में क्या कहना है युवक ने सिर जुका कर विनित स्वर में कहा खलिफा ने कहा जब तु अपना अपरात स्वीकार ही करता है तो मेरा करतव यही है कि तुझे मृत्यो दंड दू युवक ने कहा आलमपना मुझे आपका दंड स्वीकार है पर एक प्रातना है मेरा छोटा भाई अभी बालक ही है उसके लिए मेरे पिता ने मरते समय कुछ सोना मुझे दिया था मैंने यह सोच कर कि जब वा बड़ा होगा तो उसे दे दूगा वा सोना जमिन में गार दिया या भेद सिवा मेरे और कोई नहीं जानता यदि आप मुझे तीन दिन की महलत दे तो मैं अपने भाई की अमानत उसे सौप कर वापस लोट आऊँगा उमर बोले किसी की जमानत दे सकोगे युवक ने खलिफा तथा अन्य लोगों की तरफ देखा अंत में अबुजर साहब की ओर इशारा कर बोला यह बुजर्ग मेरे जामिन हो जाएंगे खलिफा ने अबुजर से पूछा अबुजर तुम इस युवक की जमानत लेना स्विकार करते हो अबुजर ने उत्तर दिया हाँ मैं इस बात का जामिन होता हूँ कि यह युवक तीसरे दिन यहां उपसित हो जाएगा हजरत उमर ने उस युवक को छोड़ देने की आग्या दे दी तीसरा दिन हुआ खलीफा उमर अबुजर कता अन्य लोग उस युवक की राह देख रहे है समय बीत रहा है युवक का अब तक पता नहीं लोग अबुजर साहब के लिए बहुत दुखी और व्याकुल होने लगे दोनों फरियादी बार बार अबुजर से कहते जनाब हमारा अपरादी कहा है उसे हाजर कीजिए अबुजर ने दुर्टा पुर्वक कहा यदि दिन बितने तक अपरादी ना आया तो उसके बदले मैं अपने प्राण देने को तयार हूँ खलीफा उमर बहुत धर्म संकट में पड़े बोले अबुजर यदि अपरादी ना आया तो मुझे विवश होकर दंड तुमें देना पड़ेगा सभी बहुत चिंता में डुबे हुए थे इसी समय वह युवक पसीने से तर हाफता हुआ आया आते ही वह खलीफा को प्रणाम कर बोला खुदा का शुक्र है मैं समय पर पहुँच गया मेरी जामीन को कुछ नुक्षान न हो इसी लिए दोड़ता हुआ आया हो यह कहकर युवक आगे बढ़ा और अबुजर साहब का हाथ चुम कर बोला उपस्ति सजनो मेरी और इनकी पहली कोई जान पहुचा न थी परन्तो इन्होंने परोपकार वश मेरी जमानत ले ली अबुजर ने कहा बेशक मैं इस युवक को नहीं जानता था परन्तो जब इसने भरी सबा में मेरे ही उपर विश्वास किया तो इसे निराश करना मुझे अनुचित मालूम हुआ मुझे इसका चहरा देखकर ही ऐसा लगा कि यह अपना बचन पूरा करेगा यह दुश्य देखकर फरियाद्यों को भी दया आ गई उन्होंने हजरत उमर से कहा आप इसे छोड़ दे हमने इसे माफ किया इसवर जाने क्यों कर ऐसे बात के धनी से ऐसा अपराथ हो गया हजरत उमर बहुत प्रसन हुए उन्होंने उस युवक को छोड़ दिया सच बोलने के कारण हमें कितने ही संकटों का सामना क्यों न करना पड़े पर घबराना नहीं चाहिए अंत में सत्यक की ही विजय होती है प्रकरण दस्वा ढोंगी गदा एक गदा और गीदर आपस में मित्र थे एक दिन वे वन में गूम रहे थे रास्ते में उन्हें एक मरे हुए शेर की खाल पड़ी मिली गीदर ने मन में विचार किया मेरे तो यह बड़ी होगी यदि इस गदे को पहना दी जाए तो यह वन का राजा बन जाएगा और मैं इसका मंत्री फिर हम दोनों मौज करेंगे यह विचार कर उसने गदे से कहा मामा तुम यह खाल पहन लो और जंगल के राजा बन जाओ मैं तुम्हारा मंत्री बन जाओंगा फिर हम दोनों इस वन में राज्य करेंगे हमें तरह तरह का बोजन मिलेगा और सब पशुपक्षी हमारे अधीन रहेंगे लेकिन मामा तुम्हें गाने की बड़ी आदत है इसलिए अगर तुमने भूल कर भी गाना गाया गीदर ने यह खबर फैला दी कि वन के राजा गुमते फिरते यहां आ गए है जंगल के सभी जानवर वनराज तदा उसके मंत्री को रोज ताजा शिकार बेट करने लगे गीदर मजे से बर पेट खाता लेकिन गदे को तो कुमहार के गर के चिलके खाने की आदत थी वो दिन दिन सूखने लगा परन्तु सीह का पद भी छोड़ते नहीं बनता था वो दिन में तो सीह बना रहता और रात को गाउं में जाकर पेट भराता इस प्रकार गदा और गीदर बहुत दिनों तक अपना ढौंग चलाते रहें एक दिन मनिश्य के जुल्म से तंग आकर जंगल के सभी पसू वनराज के पास अपनी फरियाद लेकर आए एक एक कर सब ने अपनी अपनी फरियाद सुनाई बैल ने कहा मेरे बल से हल चलता है मैं ही ढोता बोज रोज क्या गाड़ी क्या व्यापार न पलभर का भी मिले करार गीदर ने कहा यही है पशो की फरियाद गोडा ने कहा मैं जान तोड़कर सेवा करता मालिक को ले रस्ता काटू उपर करू सवार और फिर भी सहता दुदकार गीदर ने कहा यही है पशो की फरियाद उट ने कहा सदा सवारी में रहता हो पर न पिलाते है पानी तक मुझे मुसाफिर क्रूड करू मरते मरते उपकार गीदर ने कहा यही है पशो की फरियाद राग रागिनिया सुनकर गधे राम का मन भी गाने के लिए मचल रहा था परन्तु किसी प्रकार अपने मन को रोक रहे थे इतने में हाथ ही आया, बोला राजा जी की अमबारी का मुझ पर है आधार सदा मुझी से सजे सवारी दमक उठे दरबार स्रेष्ट हू पशुओ का सरदार अब बनराज डगमक गए और क्रोध में आकर रैंक उठे अबे तु पशुओ का सरदार, भला रे पशुओ का सरदार तभी सब पसु एक साथ बोल ठे अरे यह तो गदा है गदा, मारो इसे मारो कीदड और गदे से भागते न बना सटता और मुर्खता इन दोनों के मिलने से धोंग बनता है और धोंग अंत में खुल अवश्य जाता है और उसका कूफल भी भूगना पड़ता है मुर्खम होने का दावा करना, गरीब होने पर अमीरों की तरह रहना ये सब धोंग है तुम कोई प्रश्ण न समझो पर यह कहने के बदले कि तुम नहीं समझे ऐसा दिखाओ कि समझ गए हो तो यह भी एक धोंग ही होगा ये सब जूट के ही स्वरूप है प्रकरण ग्यारा, राजा केन्यूट इंग्लेंड में केन्यूट नाम का एक प्रतापी राजा था वो बहुत सूरवीर और विनम्र था वो सदा इस्वर से डर कर चलता था उसके दरबार में कुछ खुशामदी दरबारी भी थे उसी दिन राजा अपने दरबारियों को लेकर समुद्र के किनारे सैर करने निकला दरबारियों ने कहा महराज आपकी शक्ती का क्या कहना आप प्रुत्वी ही नहीं समुद्र के भी राजा है यह भी आपकी आज्या मानते है केन्यूट को यह सुनकर बहुत क्रोध आया लेकिन कुछ न बोला उसने एक कुरसी लाने की आग्या दी समुद्र के किनारे कुरसी रखवा कर वह उस पर बैट गया धीरे धीरे समुद्र की लहरे चड़ने लगी तब केन्यूट ने अपना राजदंड दिखा कर कहा रे समुद्र तु मेरी आग्या न मालेगा जा पीछे हट जा पर तु पानी बढ़ता ही चला आया राजा के पैर भीग गए तब राजा ने अपने दर्बारियों से कहा अरे खुशामद्यो तुम समझते हो कि मैं तुमारी खुशामद से खुश होता हूँ पृत्वी, सागर, परवत, आदिस, रुष्टी इस्वर ने बनाई है वही इसका राजा है मैं तो समुद्र की एक लहर भी न रोख सका इसलिए इस्वर का सम्मान करो और उसकी खुशामद करो कहा जाता है उस दिन से कैन्यूट ने मुकुट उतार कर मंदिर में रख दिया जिससे लोगों को यह ज्ञान हो कि इश्वर ही सर्वसक्तिमान है मनुश्य नहीं, खुशामद भी चूट है इससे दूसरों को मुर्क बना कर लाप उठाने का यतन किया जाता है इसलिए खुशामदियों से दूर रह कर सच्चे हित चिंतक के कठोर वचन भी सुनने की आदट डालनी चाहिए प्रक्रण बारा जूठी खबर उडाना एक था खरगोश, वह बहुत डरपोग था, पत्तों की खड़खडाद सुनकर भी भैसे काप उगता एक दिन वह एक आम के पेड़ के नीचे खड़ा था सहसा सुखे पत्तों पर आम की डाल तूट कर गिर पड़े आवाद सुनकर वह बहुत भैबेत हुआ सोचा अवश्य कोई आफ़त आई है, तुरंत वहां से भागा रास्ते में एक खरही मिली, खरगोस ने उससे कहा भागो भागो आफ़त आई है यह सुनकर खरही भी भागी, उसने यह बात दूसरे से कही और दूसरे ने तीसरे से इस प्रकार बात फैल दी गई, खरगोस से हीर्णों में, हीर्णों से बक्रों में, बक्रों से भैसों में, भैसों से उटों में, उटों से हाथियों में, अंत में यह खबर वनरा सीह के कान तक पहुची सीह ने सोचा ये सब डरपोग जीव है किसी जरासी बात से डर गए है जानना चाहिए असलित क्या है सबसे पहले उसने हाथी से पुछा गजराज तुम्हें कैसे मालम हुआ कि आफत है हाथी ने कहा माराज मुझसे तो उंट ने कहा था उंट से पुछा तो बोला माराज मुझसे तो भैसे ने कहा था भैसे ने कहा मैंने कुछ नहीं देखा बकरी ने मुझसे कहा था इस प्रकार एक एक कर सबसे पुछने पर पता चला कि यह बात सबसे पहले खरगोश को मालूम हुई थी तब सी ने खरगोश से पूछा, वह बोला, राजन मैंने अपनी आँखों से देखा है सी ने पूछा, कहा? खरगोश ने कहा, उस व्रुक्ष के नीचे, परन्तु मुझे वहाँ जानने में डर लगता है सी ने कहा, जब मैं साथ हूँ, तो डर कासा? चल, मैं तेरे साथ चलूँगा सी खरगोश को अपनी पीट पर बैठा कर व्रुक्ष के पास ले गया वहाँ देखा कि आम की एक टूटी डाल नीचे पड़ी है सी ने समझ लिया, अवैसे इसी की आवाज से या डर गया हूगा उसने डाल को उठा कर पुना उच्छाला, डाल गिरने पर पुना वैसी ही आवाज हुई तब सीही ने पुछा, तुमारी आफत यही थी या कोई दूसरी? खरगोश बहुत लजजित हुआ, उसका डर निकल गया उसने लोटकर खरही से कहा, भाई आफत की बात जूठी थी उसने हीरन से कहा, हीरन ने बकरे से और फिर वन में सभी पशों को असली बात मालूम हो गई सब स्चान्थ हो गई, जूठी खबर से लोगों में व्यर्थी भय समा जाता है और वे परिशान होने लगते है प्रकरन 13, जादू की अंगुठी एक गाउ में एक किसान रहता था, उसके पास बहुत ही थोड़ी जमीन थी इसलिए उसके हाथ तंग रहते थे, एक दिन प्राता काल अपने खेत में काम करने गया देखा, प्यास से दड़पती हुई एक व्रुद्धस्त्री भूमी पर बैचैन पड़ी है उसका रदय दया से पिगल गया उसने अपने कुए से पानी लाकर बुढिया के मुझ में डाला थोड़ी देर में बुढिया ने आखे खोली और उठ खड़ी हुई किसान को बारम बार धन्यवाद दिया फिर बोली भाई येदि तुझे कोई दुख हो तो मुझ से कह मैं उसे दूर कर तेरे उपकार का बदला चुका हूँ किसान बोला मा मैं बड़ा निर्धन हूँ मुझे कोई ऐसा मार्क बता जिससे मेरी दरिद्रता मिटे किसान की बार सुनते ही बुढिया ने उसे एक सोने की अंगुठी दी और कहा ले यह अंगुठी जादू की है बहुत दिन हुए मुझे एक सन्यासी ने दी थी जब तु इससे उंगली में पहन कर गुमाएगा तो जो इच्छा उस समय तेरे मन में होगी तुरंत पूरी हो जाएगी पर तु याद रहे इस अंगुठी का उपयोग केवल एक बार ही हो सकता है इसलिए पक्का निश्चय किये भीना उपयोग न करना इतना कह बुढिया एक ओर चली गई किसान हर्स में डुबा अपने गर की ओर चला राह में उसका एक सुनार मित्र मिला उसने उस अंगुठी की कीमत पुछी सुनार ने उसकी कीमत बहुत कम बतलाई इस पर क्रिसान बहुत हसा और बोला इस अंगुठी की कीमत तो 10 करोड रुपय भी कम है यह जादू की अंगुठी है सुनार ने कहा यार इसका कुछ रहस्य मुझे भी तो बताओ यह तो अनोकी वस्तु होगी किसान सीधा साधा था उसने जो कुछ खेत में हुआ बता दिया सुनार कप्टी तदा लो भी था उसकी नियत बिगडी उसने घर जाकर वैसी ही एक दूसरी अंगुठी तयार कर ली फिर एक दिन किसान से वो अंगुठी अपनी स्त्री को दिखलाने के बहाने मांग लाया और अपनी बनाई अंगुठी किसान को वापस बेज दी दूसरे दिन सुनार बिना परिश्रम के धन्वान बनने की लोब से अपनी दुकान के द्वार अंदर से बंद कर अंगुठी को उंगली पर फेर कर बोला मेरी इच्छा है यह दुकान तुरंत सोने की एक करोण मुहरों से भर जाए सुनार के मुख से ये सब्दन निकलते ही थे की चारों तरफ से दुकान में सुवण मुहरों की वर्षा होने लगी वे मुहर सुनार के सिर और पीट पर तड़ा तड़ गिरने लगी अंत में सुनार स्वण मुहरों के नीचे दबकर मर गया हिसान की स्त्री उससे बारम बार अंगुठी द्वारा लगपती बन जाने का आगरह कर दी हिसान ने उसे समझाया जब हम रुद्ध हो जाएंगे और हमारे सरीर की शक्ती मंद पढ़ जाएगी तब हमें अंगुठी का उप्योग करने की असली जरूरत पढ़ेगी अभी तो हम जवान हैं हमें बिना अंगुठी की सहायता लिए केवल अपने परिश्रम पर निर्बर रहना उचित है क्योंकि इस अंगुठी का उप्योग केवल एक ही बार हो सकता है स्त्री को अपने पती की बात युक्ती संगत लगे किसान और उसकी स्त्री रुद्ध होने तक उद्योग करते रहे और एक दिन मर गए उन्हें अंगुठी की सहायता से धन कमाने की आवश्यक्ता ही न पड़ी मरते समय वह पहले से लाख गुनी संपती छोड़ गए क्योंकि वह उद्योग करने के साथ बचत करना भी जानते थे जो शट्ता पुर्वक बिना उद्यम की ये धन एकत्र करता है वह धन के धेर में दब कर मर जाता है संकट के समय इस्वर मेरी सहायता करेगा ऐसी सुद्ध बुद्धी पर भरोसा करना ही सच्ची जादू की अंगूठी है जो आत्मविस्वास के साथ अपने पुरुशार्थ लगन और परिश्रम द्वारा धन कमाता है वह सदा सुकी रहता है प्रक्रण चौदा उद्योग और नाभाग की कथा उद्योग बगदाद में इब्राहिम नामक एक मौल भी रहते थे एक बार उनके पास एक खटा-कटा बिखारी भीक मांगने आया इब्राहिम ने उससे पूछा क्यों भाई क्या तेरे पास कुछ भी नहीं है बिखारी ने उतर दिया नहीं हुजूर, मेरे पास किवल एक चटाई और लोटा है इब्राहिम शाहब ने कहा अच्छा तो इन दोनों चीजों को मेरे पास ले आओ बिखारी ने दोनों चीजे लाकर उनके पास रख दी इब्राहिम सहाब ने दोनों चीजों को निलाम कर दिया और पैसे उस बिखारी को देते हुए कहा इन पैसों में कुछ का अनाज लाकर खालो और बाकी पैसों से लुहार के यहां जाकर एक कुलहारी का फॉल करा लाओ बिखारी पेट बर अन्नका कर लुहार के यहां गया और कुलहारी का एक फॉल तयार करा लाया मौलवी सहाब ने एक लकड़ी उस फल के छेद में ठोक दी, खुलहाडी तयार कर उस बिखारी को दी और बोले जा इससे लकड़ी चीर कर अपने जीवी का चला जो धन पसीना बहा कर पैदा किया जाए वही सच्चा धन है नाभाग की कथा महराज मनु के पुत्र का नाम नभग था नभग के कई पुत्र थे सबते छोटे का नाम नाभाग था नाभाग गुरु के यहाँ बहुत दिनों तक विद्या पड़ता रहा उसके भाईयों ने समझा वह सदा प्रम्मचारी ही रहेगा अता पिता की सारी संपती आपस में बाट ली नाभाग का कोई हिस्सा न रखा जब नाभाग गुरु के यहाँ से विद्या पूर्ण कर लोटा तो अपना हिस्सा मांगा आया हुआ धन कौन लोटाता है भाईयों ने उससे कहा तेरे लिए तो हमने अपने बुढ़े पिता को रख छोड़ा है नाभाग ने पिता के पास जा कर पुछा पिता जी मेरे बड़े भाई कहते हैं कि मेरे हिस्से में तुम आये हो का यह सच है पिता ने कहा बेटा मैं तुझे ठगना चाहते हैं तो भी यदि उन्होंने मुझे तेरे हिस्से में दिया है तो मैं तेरी जीवी क्या का उपाय बताता हूं किसी राजा के यहां यग्य हो रहा था नाभाग के पिता ने उसे लहला दी कि वो यग्य में चाए उसे सबको अपनी विद्वत्ता से लाब पहुचा कर कमाई करने की सला दी नाभाग उस यग्य में गया उसे वहां एकत्य प्रह्मन को अच्छे अच्छे इस्वरिय सुत्र बताए खुश होकर प्रह्मन ने उसे यग्य की दक्षिरा लेने की अनुमती दे दी यग्य के अंत में जब वह धन लेने जा रहा था तो रुद्र देव वहां आये और कहा इस यग्य भूमी में प्राप्त हुआ धन मेरा है नाभाग बोला यह धन रुश्यों ने मुझे दिया है रुद्र ने कहा जा इसका निणे अपने पिता से करा ले जो वह कहेंगे मुझे मानने होगा नाभाग ने पिता के पास जाकर सब हाल कहा और पूछा यग्य भूमी में प्राप्त हुआ धन किसका है पिता ने कहा रुद्र का नाभाग ने आकर यही रुद्र से कह दिया पिता के नियाय तदा पुत्र की सच्चाई से खुश होकर रुद्र बोले हे नाभाग तेरे पिता ने धर्मवचन कहे और तू भी सत्य बोला इसलिए जा इस धन को तू ही ले जा मैं तुझे परमात्मा का नियान देता हूँ वसुन तद पस्चाथ नाभाग को ज्ञान का उपदेश देकर सत्य प्रेमी रुद्र देव अंतरधान हो गए भाई का भाई को धोखा देना आपस में धन के लिए जगड़ना महापाप है जो कुटुम में कला न करके अपनी चीवीका का उपाय स्वयम निकाल लेता है उसकी इश्वर सहायता करता है अस्तू अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो, शेर करो और सब्सक्राइब करो थेंक यू